हेलो बच्चों, पढ़ाई में डाउट्स आते हैं तो घबराइए मत, सबका सॉल्यूशन है डाउटनट। बच्चों, आप किसी भी सवाल में अटक गए हो या आपसे सोल्व नहीं हो रहा है, बस आपको उस क्वेश्चन का फोटो लेना है और उसे क्रॉप करना है और पाँच सेकंड के अंदर अंदर उस क्वेश्चन का video solution आपको मिल जाएगा। फिर चाहे आपका क्वेश्चन होमवर्क का हो, CBSE बोर्ड का हो, UP Bihar Maharashtra Rajasthan MP या किसी भी बोर्ड का हो, चाहे IIT-JEE NEET या क्लास छठी से बारहवीं का सवाल हो, इन सब का जवाब मिलेगा Doubtnut App पर। या फिर कोई भी subject हो, physics, chemistry, maths, biology, आपके सभी सवालों के जवाब मिलेंगे Doubtnut App पर। साथ ही Doubtnut App पर पढ़िए Kota की best faculty GB sir, NJ sir, Akansha ma'am, Prince sir जैसे टॉप टीचर से। यानी अब पूरी पढ़ाई होगी Doubtnut App पर। तीन करोड़ से ज़्यादा बच्चे Doubtnut App पर पढ़ाई कर रहे हैं, तो आप भी जाइए और Doubtnut App इंस्टॉल कीजिए। हेलो डियर स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको राजस्थान बोर्ड कक्षा दस गणित और चैप्टर नंबर थ्री है आपके बहुपद यानी Polynomials, इस चैप्टर के जितने भी आपके मोस्ट Important Question हैं, रिपीटेड क्वेश्चन हैं जो काफ़ी बार बोर्ड एग्जाम में पूछे जाते हैं, उन क्वेश्चंस के बारे में हम आज के इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। अगर आपने चैप्टर नंबर थ्री आपके बहुपद है और इस चैप्टर में जो क्वेश्चंस मैं आपको बता रहा हूँ, अगर आपने इन क्वेश्चंस को अच्छे से तैयार कर लिया तो आपके बोर्ड एग्जाम दो हज़ार इक्कीस में इस चैप्टर से आपके अलग एक भी क्वेश्चंस नहीं पूछा जाएगा। यानी आपको इस चैप्टर में केवल वही क्वेश्चन तैयार करने हैं जो क्वेश्चंस मैं आपको बता रहा हूं। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन आपको पूछा गया है, यदि द्विघात व्यंजक k x square plus five x plus three k के शून्यकों का योग उनके गुणनफल के बराबर है, यानी जो शून्यंक है उनका योग उनके गुणनफल के बराबर है, तो k का मान ज्ञात कीजिए। यानी आपको एक द्विघात व्यंजक दे रखा है k x square plus five x plus three k, इनके शून्यकों का योग किसके बराबर है, शून्यकों के गुणनफल के बराबर है, तो आपको k का मान ज्ञात करना है। उसके बाद में सेकंड क्वेश्चन आपको पूछा गया है कि द्विघात बहुपद टू एक्स स्क्वायर प्लस सात एक्स माइनस पंद्रह, इसके शून्यंक ज्ञात कीजिए और शून्यंकों तथा गुणांकों के बीच संबंध की सत्यता की जांच कीजिए। ये क्वेश्चन भी आपके वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इस क्वेश्चन को भी आपको अच्छे से तैयार करना है कि आपको एक द्विघात बहुपद दिया गया है दो एक्स स्क्वायर प्लस सात एक्स माइनस पंद्रह और इसके आपको शून्यंक ज्ञात करने हैं और उसके बाद में जो शून्यंक है उनके योग और उनका जो गुणनफल है उनके बीच में आपको संबंध की सत्यता की जांच भी ज्ञात करनी है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर तीन है जो काफ़ी बार आपके बोर्ड एग्जाम में और सप्लीमेंट्री एग्जाम में आ चुका है, यानी दो ऐसे क्रमागत विषम धनात्मक पूर्णांक ज्ञात कीजिए जिनके वर्गों का योग कितना है तीन सौ चौरानवे। यानी दो ऐसे आपको क्रमागत विषम धनात्मक पूर्णांक ज्ञात करने हैं जिनके वर्गों का योग कितना हो तीन सौ चौरानवे।
में। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर चार आपको दिया है, यदि द्विघात समीकरण x square minus three x minus दस बराबर जीरो के मूल अल्फा और बीटा है तो आपको alpha square plus beta square का मान ज्ञात करना है। ये क्वेश्चन भी काफ़ी बार बोर्ड एग्जाम में आ चुका है। यानी आपको एक द्विघात समीकरण दिया गया है x square minus three x minus दस और इक्वल में क्या है जीरो, इसके मूल आपको अल्फा तथा बीटा दे रखा है, तो आपको अल्फा का स्क्वायर प्लस बीटा का स्क्वायर इसका आपको मान ज्ञात करना है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर फाइव आपको दिया है कि गुणनखंड विधि से समीकरण एक बट्टे एक्स माइनस दो प्लस दो बट्टे एक्स माइनस एक बराबर में आपको दे रखा है छः बट्टे एक्स, आपको इसको हल करना है। यानी आपको जो द्विघात समीकरण दिया गया है इसको आपको गुणनखंड विधि द्वारा हल करना है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर छः आपको दिया है कि पूर्ण वर्ग बनाने की विधि से समीकरण पाँच एक्स स्क्वायर माइनस छः एक्स माइनस दो बराबर जीरो के मूल ज्ञात कीजिए। यानी आपको पूर्ण वर्ग बनाने की विधि से जो परफेक्ट स्क्वायर मेथड है उससे आपको ये द्विघात समीकरण है उनको हल करके आपको इसके मूल ज्ञात करने हैं। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर सात आपको दिया है कि द्विघात समीकरण तीन एक्स स्क्वायर माइनस चार रूट तीन एक्स प्लस चार बराबर जीरो के मूलों की प्रकृति ज्ञात कीजिए। यानी आपको नेचर ऑफ रूट निकालना है, जो मूल हैं उनकी प्रकृति बतानी है और साथ में आपको इनके मूल भी ज्ञात करने हैं। तो इस चैप्टर से आपको केवल सात क्वेश्चन तैयार करने हैं और अगर आपने इन सात क्वेश्चंस को अच्छे से तैयार कर लिया तो इस चैप्टर में आपके एक भी नंबर नहीं कटने वाला है। यानी आपको अच्छे से ये सात क्वेश्चन तैयार करने हैं। बाकी जो एग्जाम में जो नंबर्स हैं वो चेंज हो सकते हैं, लेकिन क्वेश्चन का जो पैटर्न है वो इसी प्रकार से पूछा जाएगा।